नमस्कार दोस्तों स्वागत आपका चैनल पर और हम बनाने वाले हैं एक बैक बटन जिससे हम अपनी सेकेंड एक्टिविटी से अपनी फर्स्ट एक्टिविटी पर जासे पने जैसा नॉर्मल एप्लिकेशन में होता आप देखते होंगे अपनी मोबाइल में तो उपर एक ब कुछ यह जैसे टेक्स्ट वीव तोड़ा से चेंज किया है और यह कुछ हैसे ही नॉर्मल से चेंजिस किया है यह मैंने अपनी पहली वाली वीडियो में बनाया था तो अगर आप पहले वाले वीडियो नहीं देखे हैं कि फर्स्ट एक्टिविटी से से केंड्ड बनाएं सेकन्ड एक्टीविटी बनाएं और उसके बाद इसको इंटेंट से जैसे मैंने में आक्टीविटी डाट जावा के फाइल पर हमें इसारी चीजे लिखी हुई है इंटेंट एड़ करके इसे टॉंक्लिक फंक्शन लगाएं यह सब लगाने के बाद जब आप एक में नीचे होती है पर यह जो application में होती है हम वो बनाने वालना है तो हम कैसे बनाएंगे manifest file में जाएंगे यहां पर देखें left side में manifest पर जाएंगे एप एप से manifest manifest android manifest.xml जो यह फाइल दिए इसको हम open करेंगे यह उपन होने अब यह करने के बाद अब देखेंगे कि हमारे में इसको हम दीबग से करते हैं और उसके बाद बाद जमां बाद आपको दिखाया है देएगे हाएक back button हम हो जएगा अभी on मैं देखाता हूं आपको पहले से k इस इंस्टाल होने देते है कि मारे आपको मॉबाईल में दिखाऊंगा थोड़ा सा टाइम देखा तो nis diab Gerka म मां आपको olviden पर लेकर चलता हूं और वहाँ पर दिखाता हूं कि हाँ हमारी सेकेंड एक्टिविटी पर यह बैग बटन आ गई है कि अब देख सकते हैं इंस्टॉल हो चुका है सक्सेस्वली अब मैं आपको दिखाता हूं मोबाइल में ले चलके जैसा कि आप देख रहे हैं स्टॉर बटन बना हुआ है और जो मिस पे क्लिक करेंगे तो हम इने क्वस्ट ऑसकते हैं तो जैसा कि आपको मैंने दिखा दिया है हमें कैसे एड़ करना है और अगर आपके वीडियो से लगता है तो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और ऐसे ही Android Studio, Java और Application ऐसी टेखनिकल चीज़ों पर मैं वीडियो बनाता रहूंगा और आपको सेट करता रहूंगा तो प्लीज लाइक और सब्सक्राइब दा चैनल अधिक्यो फो वाचिं इस वीडियो